हेलो दोस्तों, ये है stock market paradise. आज हम बात करेंगे एक ऐसी कंपनी के बारे में जिसमें कि आप बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट किए होंगे। बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने इस कंपनी को बहुत बड़े नंबर पे ख़रीदा हुआ है। कई लोगों के कमेंट आते हैं कि सर हमने तिरसठ रुपये पे ख़रीदा हुआ है, आज के दिन ये स्टॉक बहुत ही ज़्यादा नीचे चल रहा है, हमें क्या करना चाहिए, क्या हमें एक्सेप्ट करना चाहिए या फिर अपने पोर्टफोलियो को एवरेज करना चाहिए या फिर हम होल्ड कर सकते हैं। तो ये बहुत सारे क्वेश्चन होते हैं, बहुत सारे लोगों के क्वेश्चन हैं जिन्होंने बहुत बड़े बड़े लेवल पे खरीदा है। कुछ ऐसे भी हैं जिन्होंने बहुत नीचे खरीदा है, पच्चीस रुपए के लेवल पे, छब्बीस सत्ताईस रुपए के लेवल पे भी खरीदा है, जो कि मैंने आपको सजेस्ट किया था। तो यहाँ पे आपको अच्छा प्रॉफिट हो रहा होगा। आज की इस वीडियो में हम डिटेल में बात करेंगे इस कंपनी के बारे में कि क्या आपको एग्जिट कर देना चाहिए इसमें से, या फिर होल्डिंग अभी और रखनी चाहिए, थोड़ा इंतजार और करना चाहिए, या फिर आप पोर्टफोलियो को एवरेज कर सकते हो। सब कुछ डिटेल में बात करेंगे। चार्ट पैटर्न भी हम साथ में देखेंगे किस तरीके से हमें फिलहाल में चार्ट पैटर्न देखने को मिल रहा है, और लेवल्स हम देखेंगे कौन से लेवल पे आपको क्या एक्शन लेना है। तो सब कुछ डिटेल में बात करने वाले हैं। वीडियो थोड़ी सी लंबी होगी, लेकिन आपको वीडियो पूरी देखनी है जिससे कि आपको पूरी क्लैरिटी हो जाए इस कंपनी के बारे में। जिस कंपनी के बारे में हम बात कर रहे हैं इसका नाम है marine electricals limited. Yes, marine electricals, इसके बारे में मैं बहुत बार वीडियो बना चुका हूं, आपको बहुत बार बता चुका हूं कि कंपनी का बिजनेस क्या है, कंपनी क्या करती है। देखिए, कंपनी जो है marine electricals इस नाम से चल रही है, और ये मरीन इलेक्ट्रिकल एक स्विच गियर बनाने से स्टार्ट हुई थी, और अब ये currently electrical automation, information and communication technology solutions में भी कंपनी काम करने लगी है। हालांकि अगर आपको डिटेल में marine electricals के बारे में जानना हो, केवल बिजनेस मॉडल के बारे में जानना हो, तो आप कमेंट कर देना, केवल बिजनेस मॉडल के ऊपर भी हम एक वीडियो डिटेल में बना लेंगे। अगर हम फिलहाल में बात करें marine electricals लिमिटेड की, तो इसका स्टॉक अभी छत्तीस रुपये पचास पैसे पे चल रहा है। One point eight one percent का इसने अपसाइड मूव किया है कल के दिन। फिफ्टी टू वीक का हाई देखोगे आप बहुत ही ज़्यादा है, नाइन्टी रुपीज़ एंड सेवेंटी पैसे ये फिफ्टी टू वीक का हाई है। बहुत सारे लोगों ने sixty, seventy, seventy five rupees पे खरीदा हुआ है, लेकिन अभी भी ये लोग होल्ड कर रहे हैं। और अभी आप देखोगे ये thirty six point fifty rupees पे चल रहा है, और फिफ्टी टू वीक का लो जो लगाया है कंपनी ने चौबीस पॉइंट पैंसठ रुपये का लगाया है, जिसमें कि आप देखोगे पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस रुपये तक मैंने आपको, तीस रुपये तक मैंने आपको बाय करने को दिया था। हालांकि इससे तो ऊपर ही ट्रेड कर रहा है। अभी आप प्रॉफिट में होंगे, लेकिन किस तरीके से आपको एक्शन लेना है ये भी हम बात करने वाले हैं। अगर पास्ट कुछ क्वार्टरली रिजल्ट देखें किस तरीके से हमें देखने को मिलते हैं, तो यहाँ पे आप देखिए सेल्स जो हैं एक सौ सात करोड़ की सितंबर ट्वेंटी ट्वेंटी वन में हुई हैं, और एक्सपेंसेस जो है ninety nine point seven six crore के हैं। तो कंपनी जो है ऑपरेटिंग प्रॉफिट सात पॉइंट छः तीन करोड़ का जनरेट कर रही है। नेट प्रॉफिट की अगर बात करें तो तीन करोड़ इक्यासी लाख रुपए का कंपनी ने नेट प्रॉफिट जनरेट किया है। अगर कंपैरिजन करें लास्ट ईयर के क्वार्टरली रिजल्ट से, देखिए quarter on quarter result comparison करना ये अच्छी चीज़ नहीं होती, इससे हमें कंपनी की एक्चुअल ग्रोथ का पता नहीं चलता। हमें क्या करना चाहिए, लास्ट ईयर को करंट ईयर के क्वार्टरली रिजल्ट से कंपेयर करना चाहिए कि एक साल में कंपनी ने किस तरीके से परफॉर्मेंस किया है। तो यहाँ पे आप देखोगे नौ करोड़ तेरह लाख रुपए का प्रॉफिट जनरेट किया था, जबकि अब क्या है तीन करोड़ इक्यासी लाख का है। हालांकि नंबर्स बहुत ज़्यादा कम है, ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट इसमें आपको ड्रॉप देखने को मिलेगा। लेकिन क्या ये वाला जो क्वार्टर है, क्वार्टर थ्री के रिजल्ट जो हैं, अगर हमें ये अच्छे देखने को मिलेंगे तो क्या ये स्टॉक और ऊपर सर्ज करेगा? ये क्वेश्चन सबके माइंड में अभी आ रहा होगा, तो इसी पे हमें डिस्कस करना है। हालांकि एक बार ओवरव्यू और ले लेते हैं कंपनी का। कंपनी जो है बहुत ही छोटी है, पैनी कंपनीज भी आप इसे बोल सकते हो, क्योंकि ये इसका मार्केट बहुत ज़्यादा नहीं है, मार्केट कैप बहुत ज़्यादा कम है। करंट प्राइस जो चल रहा है थर्टी सिक्स पॉइंट सिक्स रुपीज़ का करंट प्राइस चल रहा है। बुक वैल्यू है थर्टीन पॉइंट फाइव रुपीज़ की। स्टॉक का पी चल रहा है थर्टी पॉइंट सिक्स और R O C E return on capital expenditure चल रहा है ट्वेल्व पॉइंट वन परसेंट का। यहाँ पे रिटर्न ऑन इक्विटी की बात करें तो एट पॉइंट टू एट परसेंट का है। फिफ्टी टू वीक का हाई और लो हम देख ही चुके हैं। डिविडेंड बहुत ही कम देती है company, point five five percent dividend yield है। और एक शेयर की फेस वैल्यू की बात करें तो ये दो रुपये फिलहाल में हमें देखने को मिल रही है। मरीन इलेक्ट्रिकल का रिजल्ट हमें कब देखने को मिलेगा क्वार्टर थ्री का, इसके रिलेटेड हमें एक न्यूज़ देखने को मिली है। जो भी डायरेक्टर्स हैं उन्होंने यहाँ पे क्लैरिफाई कर दिया कि कब हमें इसके रिजल्ट देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पे हम एनएसई की साइट पे जाएंगे और फिर यहाँ पे कंपनी के इन्फॉर्मेशन पे जाएंगे। यहाँ पे आप देख रहे होगे फाइनेंशियल रिजल्ट और अदर बिजनेस मैटर्स जो भी हैं ये दस फरवरी के दिन हमें अपडेट कर दिए जाएंगे। तो दस फरवरी के दिन हमें रिजल्ट देखने को मिल जाएंगे। हालांकि देखेंगे नंबर किस तरीके से हमें देखने को मिलते हैं। इस दिन तक हमें इंतजार करना है कि क्या हमें नंबर्स देखने को मिलने वाले हैं। अगर हम चार्ट पैटर्न यहाँ पे ओपन करें किस तरीके से हमें चार्ट पैटर्न देखने को मिलेगा, तो देखिए अभी जो स्टॉक चल रहा है करंटली ये thirty six point six zero rupees पे चल रहा है। यहाँ पे आप थर्टी फाइव रुपीज़ का लेवल देखिए, मैं बहुत बार आपको बता चुका हूँ कि इस लेवल को कंपनी अगर ब्रेक करती है और फिर अगर थर्टी थ्री के लेवल को भी ब्रेक कर देती है तो फिर आप इसमें बहुत ही ज़्यादा डाउन साइड मूवमेंट देख पाओगे। लेकिन कंपनी जो है फिलहाल में आपको अपसाइड मूवमेंट करती हुई देखने को मिल रही थर्टी फाइव रुपीज़ के लेवल से, तो फिर से ये अपसाइड मूवमेंट कर सकती है। अगर इसमें ही कंसोलिडेट होगी तब हम अलग व्यू बनाएंगे कि किस तरीके से अगर ब्रेकआउट मिलता है अपसाइड या डाउन साइड तो कहाँ पे हमें देखने को मिल सकती है। हालांकि ये कंसोलिडेट बहुत टाइम से हो चुकी है, ऑलमोस्ट सेवनटीन जनवरी से ये कंपनी कंसोलिडेट हो चुकी है। यहाँ पे एक टाइम था जब ये कंपनी अभी आ, कुछ ही दिन पहले की अगर बात करोगे ऑलमोस्ट एक महीना हो चुका है, उससे पहले की अगर बात करोगे तो बहुत ही अच्छा मूव इसने दिया है। दिसंबर से ये कंपनी बहुत ही ज़्यादा सर्ज हुई थी और ये चवालीस रुपये तक आपको पैंतालीस छियालीस रुपये तक भी देखने को मिली थी, तो ये बहुत अच्छा मूव हमें देखने को मिला था। हालांकि अब ये फिर से डाउन साइड मूवमेंट कर रही है। देखिए कोई भी कंपनी लगातार ऊपर नहीं भागती, अगर लगातार ऊपर भाग जाएगी तो वो स्टेबिलिटी के साथ नहीं भागेगी कि वहाँ पे स्टेबल रह सके, हो सकता है किसी दिन वो नीचे गिर जाए। तो जो भी कंपनी धीरे धीरे ऊपर जाती है वही आगे जाके सस्टेन कर पाती हैं। तो ये कंपनी फिलहाल में आपको इसी सिचुएशन में देखने को मिल रही है। हालांकि एक साल का अगर चार्ट पैटर्न मैं यहाँ पे आपको दिखाऊं तो ये तो आपको केवल रेड देखने को मिलने वाला है, कोई कलर नहीं होगा इसमें, केवल रेड देखने को मिलेगा। देखिए कितना ज़्यादा नीचे आ चुका है, तो बहुत ही ज़्यादा एक आप स्ट्रेट लाइन भी बोल सकते हो, ये बन चुकी है। और जो भी लेवल्स हैं, कोई भी आप लेवल दे दो उनको ये कंपनी तोड़ चुकी है। तो ये स्टॉक अभी फिलहाल में प्रॉब्लम में तो देखने को हमें मिल रहा है। हालांकि जो लोग इस लेवल पे खरीदे हुए हैं ट्वेंटी फाइव रुपीज़ पे, ट्वेंटी सिक्स रुपीज़ पे, तो फिर आप अभी प्रॉफिट में होगे, आप अभी होल्डिंग रख सकते। लेकिन जो लोग भी सोच रहे हैं कि हमें यहाँ पे फ्रेश एंट्री करनी है, तो यस आपके लिए भी अच्छी न्यूज है, आप चाहो तो यहाँ पे फ्रेश एंट्री कर सकते हो। लेकिन मैं बस यही कहूँगा आप क्वार्टर थ्री के रिजल्ट का वेट कर लीजिए, किस तरीके से हमें नंबर्स देखने को मिलते हैं। अगर हमें अच्छे नंबर देखने को मिले तब तो आप इसमें कंटिन्यू कर सकते हो, लेकिन अगर नहीं देखने को मिले तब आपको थोड़ा सा इससे दूर रहना है, क्योंकि हो सकता है फिर इसका स्टॉक फिर से आपको डाउन साइड मूवमेंट करता हुआ देखने को मिले, थोड़ा सा और नीचे सर्ज होता हुआ आपको देखने को मिल सकता है। यहाँ पे इस, इस लेवल को अगर ब्रेक कर देगा तो फिर आप इसमें बहुत ज़्यादा डाउन साइड मूवमेंट देख पाओगे। तो फिलहाल में आपको फ्रेश एंट्री से दूर रहना है, लेकिन अगर आप फिर भी फ्रेश एंट्री करना चाहते हो तो आपको जो स्टॉप लॉस रखना है ये रखोगे आप इस लेवल का थर्टी थ्री रुपीज़ का स्टॉप लॉस रखोगे, और जो भी कंसोलिडेट होगा बीच में आपको होल्डिंग रखनी है, इसके पहले आपको एग्जिट नहीं करना है। आपका स्टॉप लॉस अगर हिट होता है तो फिर आप एग्जिट कर सकते हो। टारगेट आपका अनलिमिटेड होने वाला है, फिलहाल तो आपका फोर्टी रुपीज़ का टारगेट रहेगा और उसके बाद आप कंटिन्यू कर सकते हो, आपके टारगेट को ट्रेल कर सकते हो। तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। लेकिन अब क्वेश्चन आ रहा है कि जो लोग बड़े लेवल पे खरीद चुके हैं 62, 63 लेवल पे, इनको क्या करना चाहिए? देखिए पहले तो आपको इतनी ज़्यादा टाइम तक होल्डिंग नहीं रखनी चाहिए थी, स्टॉप लॉस के साथ आपको काम करना चाहिए था। आपका stop loss fifty seven rupees, fifty five rupees तक होना चाहिए था। अच्छा लेवल जो मिल जाता टेक्निकली एनालाइज से, वो आपको स्टॉप लॉस रखना चाहिए था। लेकिन अगर आपने नहीं रखा है, बहुत ज़्यादा होल्ड किया है, लेकिन आपको ध्यान में रखना चाहिए कि क्या हमें इस तरीके का एक्शन लेना चाहिए या नहीं। तो आप बहुत बड़े लेवल पर ले खरीद कर स्टॉप लॉस आपने लगाया नहीं तो बहुत ही ज़्यादा नुकसान में हो गए। कई लोग दस दस हज़ार क्वान्टिटी खरीदे हुए हैं, कई मैसेज करते हैं कि चालीस हज़ार क्वांटिटी भी है, तो बहुत बड़ा लेवल पे आपने खरीदा हुआ है। हालांकि आपके लिए बस एक चीज़ जो मैं बोलूँगा कि देखिए आप अगर अभी तक होल्ड किए हुए हैं तो थोड़ा सा होल्ड और कर लीजिए, क्वार्टर थ्री के नंबर्स देख लीजिए, क्या पता आपको ये नंबर अच्छे देखने को मिल जाए, और अगर अच्छे नंबर देखने को मिल जाएंगे तो थोड़ा सा हम और ज़्यादा इसमें पेशेंस रख सकते हैं, हो सकता है फिर ये आपको अपसाइड मूवमेंट करता हुआ देखने को मिल जाए। तो फिलहाल तो आपको होल्डिंग इसमें रखनी है, थोड़ा सा आपको इंतजार करना है क्वार्टर थ्री के नंबर्स किस तरीके से देखने को मिलने वाले हैं ये भी आपको देखना है, और तब तक आपको इसमें से एग्जिट नहीं करना है। तो जब आप इतना कर सके हो, इतना इंतजार कर लिया है आपने, तो थोड़ा सा और सही। तो सारे क्वेश्चन मैंने आपके क्लियर कर दिए होंगे कि क्या आपको फ्रेश एंट्री करनी है, करनी है नहीं करनी है, अगर करनी है तो स्टॉप लॉस क्या होगा, टारगेट क्या होगा, सब कुछ हमने डिटेल में डिस्कस किया। और आपके स्टॉप लॉस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए मैं बार बार कहता हूँ स्टॉप लॉस आपको नुकसान नहीं करवाते हैं, आपको स्टॉप लॉस बड़े नुकसान से बचाते हैं, आपको आपकी कैपिटल खोने से बचाते हैं, आपकी कैपिटल जीरो ना हो जाए। देखिए अगर आपने दस हज़ार रुपये लगाए तो स्टॉप लॉस लगाने से क्या होगा कि हो सकता है आपके ये बाद में सात हज़ार बचें, आठ हज़ार बचें, लेकिन अगर आप स्टॉप लॉस नहीं लगाओगे तो ये सोचिए कि आपके सात हज़ार और आठ हज़ार चले भी जा सकते हैं। सात हज़ार आठ हज़ार चले जाएंगे, दो तीन हज़ार रुपये हाथ में लेकर आप जाओगे, वो भी तब जाओगे अगर आप थोड़ा सा यहाँ पे एक्शन सही ले लोगे। अगर ये भी नहीं लोगे तो फिर आप बहुत ही ज़्यादा नीचे चले जाओगे। तो स्टॉप लॉस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो ये देखा हमने marine electricals के बारे में कब हमें रिजल्ट देखने को मिलेगा, किस तरीके से हमें चार्ट फिलहाल में देखने को मिल रहा है, लेवल्स के देखे हमने कहाँ पे आपको कौन सा एक्शन लेना है और कंपनी का जो क्वार्टरली रिजल्ट है वो हमें किस तरीके से देखने को मिले लास्ट क्वार्टर ईयर के। लास्ट हमने कंपेरिजन किया ट्वेंटी ट्वेंटी का ट्वेंटी ट्वेंटी वन से किस तरीके से हमें ये नंबर्स देखने को मिल रहे हैं। हालांकि नंबर्स में हमें थोड़ा डिक्लाइन देखने को मिला था, ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट से ऊपर हमें लॉस देखने को मिला था इन कंपैरिजन विद ट्वेंटी ट्वेंटी। तो ये सारी नंबर्स भी आपको ध्यान में रखनी है कि ये कंपनी फिर से अगर लॉस में जाती है तो फिर यहाँ पे हमें बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम देखने को मिल सकती है स्टॉक के साथ। So that's all in this video दोस्तों। अगर आपको कोई भी कंफ्यूजन हो तो कमेंट कर देना। अगर आप किसी और कंपनी के रिलेटेड न्यूज़ चाहते हो तो आप कमेंट कर देना, उस पर भी हम वीडियो डिटेल में बनाएंगे, समझेंगे कि किस तरीके से हमें कंपनी देखने को मिल रही है। So that's all in this video दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखें।